इद आने वाली है और केक बनाना तो बनता है लेकिन क्या करें घर में चीजें सारी मुझूद नहीं है तो आप केक कैसे बनाया जाए? केक बनाना बहुत ही असान हो चुका है आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि आप किस तरीके से सिर्फ तीन चीजों के साथ घर में चॉकलेट केक बना सकते हैं जो के बनेगा आपके घर में मुझूद चीजों के साथ तो चलिए रेस्पी को स्टार्ट करते हैं बिस्मिल्ला है रह्मान रहीम अस्सलाम अलेकुम एब्रिवान उमीद करते हूं कि आप सब इल्कुल ठीक होंगे मेरा नाम है फात्मा और आप देख रहे हैं एफेम स्पावर जिहाना चैनल तो मेरे प्यार प्यार देखने वालो आज एट स्पेशल में में आपको बनाना सिखाऊंगी एट स्पेशल के केग जो कि बहुत SIMPLE है बनाना बहुत जल्दी बन के टियार होता है और आप इसे किसी को गिफ्ट भी कर सकते हैं और घर में बनांके हुद भी खा सकते हैं कर लिया अब नेक्स टेप क्या है वो मैं आपको बताती हूं सो नेक्स टेप में आपने लेना है एक अदर चॉपर यह आप ले सकते हैं जूसर ब्लेंडर अब यहां पर आपने तोड के बिस्किट्स जो हैं यह सारे शामिल कर देने इसके अंदर इत पर आपने इस केक को और यह दो आपने इसका धकन ह día रहरा है और उसको शिफ्ट कर देना है आपने किसी भी बोल के अंदर आप देख सकते हैं हुबसूरस आपने इक बोल लेना है और इसके अंदर यह सारा केक बैटर आप न डाल देना है यही कंसिस्टेंसी होनी चाहिए बहुत जादा पतला नहीं होना चाहिए आपका बैटर ठीक हो गया एक दफ़ा आपने इसको mix कर लेना अच्छे तरीके से और चेक कर लेना है कि सारे biscuits अच्छे तरीके से चूरा हो चुका है उनका के नहीं अगर कोई biscuit साबित है तो आपने इसको दुबारा से डाल के blender में या grinder में इसको आपने अच्छे तरीके से crush कर लेना है उसके बाद इसमें शामिल कीजे एक चमज भर के baking soda का यानिके 1 tablespoon और 1 tablespoon आपने इसके अदर दुबारा से डालना है milk यानिके दूद का और फिर आपने चमज की मदद से मिक्स कर लेना है और यह आपके बैटर की consistency होनी चाहिए mix करने के बाद बैटर बिल्कुल रेड़ी है अब आपने एक केक पैन लेना है यहां पर मेरे पास 6 इंच का केक पैन है इसके अंदर आपने ब्रश की मदद से ओल लगाना है और इसको ग्रीज कर लेना है आप हातों की मदद से भी ग्रीज कर सकते हैं अगर आपके पास यह ब्रश मुझूद नहीं है अब आप देख सकते हैं मैंने ओल लगा दिया अच्छे तरीके से यहाँ पे मेरे पास wax paper है इसकी मैंने दो इस तरीके से sheets काट ली है और दोनों sheets को मैंने नीचे लगा देना है इसके उपर सांचे के अंदर और आप चाहें तो baking paper भी ले सकते हैं और यह sheet लगाने के बाद तो आपने दुबारा से ब्रश की मदद से इसके ऊपर और लगा देने थोड़ा सा ताके शीट प्रॉपरली स्टिक हो जाए सांचे के अंदर केक पैन हमारा बहुत अच्छी तरीके से ग्रीस हो चुकथ है अब हम इसके अंदर शामिल कर देंगे केक का बैटर जो के हमने तियार था यह सारा मेजा इसके अंदर डाल देंगे और फिर आपने इसको एक डफा टैप कर लेना है अच्छी तरीके से ताकि इसके अंदर से सारी air bubbles निकल जाए ये एक layer की quantity मैंने आपको बताईए अगर आपने दो layer का cake बनाना है तो आप इस quantity को double कर सकते हैं अब यहाँ पर मैंने oven को preheat किया था 10 minute के लिए 180 degree centigrade के उपर इसके बाद हमने cake का सांचाइस के अंदर रखा oven के अंदर और इसे bake कर लिए तकरीबन 40 minute के लिए 180 degree centigrade के उपर अपर और lower आपने burner दोनों आउन करने हैं यानि के दोनों rods आउन करने हैं अब यहाँ आप देख सकते हैं toothpick insert करके भी मैंने चेक कर लिया वो clean आई है इट मीन्स के हमारा cake ready हो चुका है और यह देखें easily मैंने इसको बस उल्टा किया और निकल के आ गया कोई मुशक्कत नहीं करनी पड़ी cake निकालने के लिए और अब यह इसके पीछे हमने back side पे जो लगाया था wax paper उसको भी हमने easily remove कर लिया आप देख सकते हैं बहुत ही ज़्यदा soft बना है बहुत मज़े का बना है और यह एक लेयर का cake हमारा त्यार हो चुका है अब हम केक के लिए गिनाश त्यार कर लेंगे तो इसके लिए सबसे पहले तो आपने जो biscuits के अंदर से cream उतारी थी आपने वो डालनी है तीन चमच इसके अंदर डालिएगा दूद के दो चमच इसके अंदर आपने भर के डालना है cocoa powder का cocoa powder अच्छी company का लीजिएगा मैंने crave का यूज किया है कड़वाना ले लीजिएगा इसके बाद इसे mix कर लें अच्छे तरीके से और mix करने के बाद आपने इसके अंदर शामिल करनी है दो चोटी चमच चिनी की मैंने यहाँ पर दानेदा चिनी यूज की है आप इसी हूई चिनी भी यूज कर सकते है चीनी डालने के बाद इसको mix कर लें एक से दो मिनुत के लिए पकाएं ये ठिक हो जाए तो चूला बन कर दे और चूला बन करने के बार next step क्या है वो यह है कि आपने केक के उपर इसको इस तरीके से डालते जाना है बहुत जाद इसको ठंडा नहीं होने देना नहीं तो चॉकलेट जो है वो सेटल हो जाएगी और फिर easily पोर नहीं होगी केक के उपर तो बिल्कुल उतारते साथ ही आपने एक दो मिनट छोड़ना है और फिर आपने केक के उपर इस तरीके से पोर कर देनी है साइट्स पे लगा देंगे चमच की मदद से तांके साइट्स जो है वो भी हाली ना रहें अब जो भी मैस क्रियेट हुआ है टीशू की मदद से आपने इसको क्लीन कर लेना है प्लेट को तो अब आप देख सकते हैं बहुत हद तक हमारा केक तियार हो चुका है अब घर में जो भी आपकी चीजे मुझूद है उससे आप गानिश कर सकते हैं मेरे पास यहां पर डाक अब खासा मैंने कट किया है सामने से और इस तरीके से मैं इसके उपर लिग दोंगी हैपी एद ताकि एद का परफेक्ट लोका है आपके पास घर में तो लगाएं नहीं है क्रीम तो कोई बात नहीं आप ऐसे भी बना के खा सकते हैं बिसिकली जो भी आपके घर में चीजे आप उससे बना सकते हैं केक और अगर आप सिंपल तीन इंग्रिडियर्स के साथ केक की बेस बना के खाएंगे तो वो भी आपको बहुत अच्छी लगेगी इसके इलावा आप बिस्किट्स जो है वो ज़रूर चॉकलेट सैंविच बिस्किट्स ही लीजेगा और यो ले सकते हैं इसके लावा चॉकलेट सैंविच बिस्किट्स जो आते हैं वो आप कोई से भी ले सकते हैं तो यह आप देख सकते हैं यहां पर मेरे पास एडिबल पर्ल्स थे तो यह भी मैने लगाया है ताकि प्रॉपर चमक आनी चाहिए केक के ऊपर एड का केक है तो इसे डेकोरेशन तो बनती है जो भी डेकोरेशन माटीर है स्प्रिंकल बगारा हर चीज आप इसके ऊपर डाल सकते हैं जो आपको पसंद है नहीं तो सिंपल भी से खा सकते हैं मुझे उमीद है कि आप लोगो यह केकी रेसिपी बहुत अची लगी होगी वीडियो पसंद आ वाचिंग ते कियर अल्ला हाफिज और अल्ला निगे बान